हलो और वेलकम टू आमिकरेज दोड़का मेरडा मैं मिलत और हाश्टाग सवाल संदे में आप सवी का बहुत स्वागत हैं मैं आगए हूँ नए सवालों के साथ जो लोग नहीं जानते हैं मैं बता दू जो लोग नए जोड़े हमको बता दू कि हमारा सवाल जवाब का सेशन होता है जो भी आप हफते हो और मैं सवाल मुझे पूछते हो मैं उसके जवाब लेकि आती हूँ every Sunday तो अगर आपने सवाल नहीं पूछा है कुछ पूछना चाहते हो तो comment section में आप पूछ सकते हो मैं आपके सवालों का जवाब लेक्ट आओंगे एवरी संडे को वीडियो शुरूरे से पहले आपको तो पता ही क्या करना है अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो के नीचे लाइक कर दीजे करें लूह पर चानल को सब्सक्राइब कर दीजे जिए प्यला किन के साथ, helped am जबही कि अगरे बीडियो दालूंगी आपको आपकी फोन की घंटी भजे तो बढ़ते सवालों का और सबसे पहला प्ट G.O नहीं मिसश जेड एफ SP का hi ms.z.sp मतलब डिश्वाशर में इसलिए उसमें उसमें बरतं खराब हो सकता है एसलिए रेक्ष्ण आप ना यूस करें अगर भी रिखे घर दिश्वाशर सेफ तो इस बेटर रोष विठ है उड़ डाले को अचैनometer, समय भीड़ु में बड़ना ऑक नपलभ सब्सक्राइज ही। नीलम करणानी जी है नीलम जी हावक युर नी wrist गासिय बनी द्रशेर के conhecer भीड़ु कहीं भाने को कहें गान시면 द्रण । नीलम जी मुझे लगता है कि मेरे साथ तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है तो मुझे असा लगता है कि आपके साथ ऐसे क्यों प्रॉब्लम हो रहा है कि आप शाय डिटर्जिन ज्यादा डालते होंगे तो ठीक से धूल नहीं पाता होगा इसलिए दाग रह जाते होंग आपको ज्यादा detergent नहीं लगता है अगर आप ज्यादा डालते हो access में तो थोड़ा सा कम यूज़ करो फिर उसमें फरक देखो क्या आता है मेनाटी व्लोग्स हाई कैसे हो आप और मेनाटी व्लोग्स बूल रहें आप कौन सी बुक पढ़ना पसंद करती हो वैसे मैं mostly तो बुक पढ़ना मैं motivational ही पसंद करती हूं कि ये motivational रहना मतलब सभी को पसंद है और मैं जादातर motivated रहती हूं क्यूंकि मैं positive सोचती हूं और मैं motivational बुक पढ़ना मुझे पसंद है जादा मैं और कोई बुक नहीं पढ़ती motivational को छोड़के पूनम जी, पूनम खेमराच सिंग जी, हाई पूनम जी और पूनम जी ने बुला है वाओ मज़ा आ गया इतना अच्छा घर बाहर जाने का मनी नहीं करेगा इतना अच्छा घर है, थाइंक्यू सो मज़ उसके लिए, इतने मतलब आपको घर पसंद आया उसके लिए थाइंक्यू सो मज़, वो बूल रहे है कि बाहर जाना पसंद नहीं अच्छा नहीं लगेगा, मन ही नहीं करेगा अच्छली, अच्छली मेरे साथ भी यही होता है, अगर मेरा थोड़ा सा मन करता है कि फ्रेश हो जाओ, तो कॉलनी का टूर भी आपने देखा होगा नहीं देखा तो जाके देख लिजे मेरे वीडियो में, कॉलनी में थोड़ा सा टहल कियाती हूँ, अदर्वाइस वहां प अधिन करने के बाद कपड़े completely सूखने के लिए रसी पे डालने पड़ते है या फिर पहनने लाइक हो जाते है, नहीं उतने सूखते नहीं है, पहनने लाइक नहीं होता है, थोड़ा देर रसी पे डालना पड़ेगा अगर आप मॉनसून का भी यूज करोगे, आप्शन, तो भी आपको थोड़ा सा रसी पे डालना पड़ेगा, उसे जल्दी सूख जाएगा, बगी टारेक पहनने लाइक तो नहीं होते है उस मशीन में, नेक्स्ट इस अलबिस, अलबिस, हाई अलबिस, हावे यू, अलबिस बोल रहे है, मैडम फ्रीजर के उपर साइड में एक ब्लू अलबिस, अखित है उस जथा है, अपने नहीं देखा तो देख लिजे, अचलि फ्रीजर पर लाइट चली जाता है, यह फ्रीज खराब हो जाता है, फ्रीज बंद बढ़ जाता है, तो अब आपके पास आइस क्रीम है या ऐसी कोई चीज है, जो ब्लू अखर जल्दी मेल्ट हो जाए और आप चाहते हो कि जल्दी मेल्ट ना हो तो उसको कूल पैड के ऊपर रख सकते हो तो 12 गंटे तक कूल पैड उस चीज को कूल रखेगा पिगा लेगा नहीं ठीक है जैसे for example ice cream अगर आप उसके ऊपर रखते हो 10-10 गंटे के लिए आट-10 गंटे के it means a lot to me आप लोग इतने अचे-चे comment करते हो तो प्लीज इसको अगर आपने subscribe नहीं किया तो subscribe कर दो चैनल को तो आज के लिए इतने ही सवाल है subscribe कर दो चैनल को जल्दी से जल्दी अगर अने किया है तो और वीडियो के नेचे like कर दीजिए और बेल आइकन के साथ अगर subscribe करे करेंगे जब भी मैं वीडियो दालूंगी आपकी फोन की घंटी बज़ेगी तो प्लीज डू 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 सब्सक्राइब तो मैं चैनल and thank you so much for watching this video, मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए, bye, take care